तो दोस्तों कोरोना वाइरस की वज़े से तो पर दुनिया में इफेक्टिट केसे हैं वो तीन लाग से जादा हो गए हैं और मरने वालों की संख्या 13500 से जादा हो गई हैं हमारे देश में इंडिया में मरने वालों की संख्या साथ पार हो चुकी है मार्च 22nd 2020 तक अगर आप इंफेक्टिट लोगों के बारे में बात करोगे तो 341 से जादा इंफेक्टिट कैसे हमारे देश में आ गए हैं अब ऐसी सिचुएशन में प्रधानमदी नेंद्र मूद्य जी ने सबसे पहले अनौन्स किया जनता कर्फ्यू 22nd of मार्च को हम सब लोगों ने जनता कर्फ्यू को अबजर्फ किया था और सुभा साथ वजे से रेकर शाम के नौ बजे तक हम सब लोग अपने घर पे रहे थ दाकत हमारे देश हरत अश्य सर्विसिस प्रोवाइट करें लोगों को सपोर्ट किया था अब बहुत सारे राज्जियों ने कोरुना वायरस को धिया में रखते हुए क्योंकि को रोकने का भी एक मात सुल्यूशन हम लोगों के पास है वह है लोग डाउन तो यह होता क्या है तो को स्टेट गवर्मेंट इंपॉर्टेंट गाइडलाइज इशू करती है किस एक्ट के अंदर एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1897 के अंदर बिटिशर्स के समय पर यह एक्ट आया था और उसी एक्ट का इस्तेमाल हम लोग आज तक करते हैं इस एक्ट के अंदर इस एक्ट 1897 के अंदर अगर कोई भी स्टेट गवर्मेंट कोई भी बड़े गाइडलाइन को भी बड़ी रेगुलेशन कोई भी बड़े रूस को अनौंस करती है एपिडेमिक को कंट्रोल करने के लिए तो हम सब को उनको मानना ही पड़ता है अगर नहीं मानोंगे तो यह होते हैं कैफे कम्यूटी सेंटर वो सब बंद कर दिया जाते हैं इवन चार लोगों से ज़्यादा की गैदरिंग भी बंद हो जाती है चार लोगों से ज्यादा गैजरिंग नहीं हो सकती और लॉकडाउन के समय पर सब को यही एडवाइस किया जाता है कि आप सब लोग जैसे मालो आपकी milk shops हैं वो चलती रहेंगी पर milk shops और राशन shops जो आपकी चलती है कि वो आपको essential services provide कर रही हैं महाँ पर crowding नहीं करनी है भीड वग्यारा नहीं एक त्रेट करनी है एक बारे में एक या दो लोग हैं जिनको समान लेना है इसके साथ साथ आपके vegetables और food supplies वो जारी रहती है food processing unit चलती रहती है पेट्रोल pumps की services चारी रहती है कुछ पेट्रोल pumps सरकार बंद कर सकती है पेट्रोल pumps की जो services होती है वो जारी रहती है ओके जो milk और जो dairy plants होते है वो खुले रहते है प्राइवेट government hospitals 24 घंटे के लिए खुले रहते है medical stores 24 घंटे के लिए खुली रहती है अगर कोई भी medical store वाले यहाँ पर 24 घंटे के लिए अपनी stores को खोलना चाहे तो वो companies जो के आपको health और medical equipment प्रोवाइड करती है वो अपना काम करते रहेंगी टेलिकॉम कम्पनीज अपना काम करते रहेंगी आपको मतलब जो जियो वोड़ा फोन वगयरा जो आपको services प्रोवाइड कर रहे है या आपके घर में Wi-Fi services आ रही है वो services naturally normally जैसी है वैसी ही चलत रहे होंगे ठीक है जैसे मांदो आपका N95 मास्क है या आपका sanitizer है यह भी essential communities act के अंदर डाल दिया गया तो अगर इनकी supply कर रहा है तो वो transportation vehicle चल सकता है इसके साथ government भी आप लोगों के घरों पर अगर चाहे तो राशन पानी का समान पहुचा सकती है और ambulance system को ऐसी situation के अंदर बड़ा दिया जाता है अब एक सवाल आता है कि किन लोगों को allow किया जाता है कि इस lockdown की situation में भी वो लोग जाकर अपना काम करेंगे ठीक है अपनी duty निभाएंगे कौन है number one हमारे policeman हमारे doctors nurses sweepers administrative officers इसके साथ सर्प media persons और वो लोग जिन्हें अपने जरुरतों का समान लेने बा समान ना हो आपका कोई ऐसा समान ना हो जिसके बिना कोई काम नहीं चाह सकता तो कोशिश करें कि आप अपने घरों से बाहर ना निकले अब गाइस एक आपको एक बहुत important यहां पर update दे रहा हूं कि अगर अगर सरकार ने जो guidelines issue करी है कोई भी व्यक्तियों guidelines को नहीं मानता ह तो उसके खिलाफ हम लोग क्या क्या action ले सकते हैं मतलब सरकार क्या क्या action ले सकती है तो district officer होते हैं वो action ले सकते हैं under section 188 of the IPC और अगर कोई भी व्यक्ति कोई information चुपाता है coronavirus को लेकर तो उस व्यक्ति के खिलाफ FIR दर्ज करी जा सकती है वो होती है section 269 और section 270 of the IPC के अंदर जैसे की Kanika Kapoor के खिलाफ एक बड़ा action लिया गया एक important update की आप लोगों के लिए प्लीज इसको share करें like करें और subscribe करें इस अमार्शरमा signing off so love at peace from my side thank you for having me here guys and have a great day आहे